उस शहर में कॉमर्स का दिया जलाने चला हूँ। मैं मिस कैरियर वर्ल्ड उस शहर में कॉमर्स का दिया जलाने चला हूँ जहाँ कॉमर्स के प्रति सदियों से अंधेरा है। ये स्लोगन के
तो हमारे बीच हैं उत्सव जायसवाल जी, जो कि दल सिंह सराय के रहने वाले हैं। तो स्वागत है सर आपका केबी स्टूडियो में।
नमस्कार। सबसे पहले आ, मुझे देख रहे सभी दर्शकों को हमारी ओर से, कैरियर वर्ल्ड परिवार की ओर से हार्दिक अभिनंदन, हार्दिक स्वागत। और साथ ही साथ केवी स्टूडियो के सभी जो मेंबर्स हैं, जो हमारा दलसिंहसराय आए हैं, उनको भी हमारी ओर से अभिनंदन और स्वागतम।
तो सर हम हमने जाना है, आपने सुना है कि सर काफ़ी दस साल से आप कॉमर्स जैसी टफ सब्जेक्ट को बहुत आसान तरीक़ों से बनाने की कोशिश कर रहे हैं, तो कैसी रही आपकी जर्नी ये दस साल की?
इस संस्था की उन्नति के लिए जिन्होंने हमारे सर के ऊपर अपना हाथ रखा, मैं उन्हें भी हमारे आइडियल गुरु प्रोफेसर अनिल गुप्ता सर को और साथ ही साथ मैं अपने पूजनीय पिताजी का भी तहे तहे दिल से धन्यवाद देता हूँ। आज उन दोनों के बदौलत ही मैं जो भी कुछ हूँ, आज उन दोनों के बदौलत ही हूँ। ये संस्था जो तरक्की पे है, उसमें सबसे महत्वपूर्ण हाथ हमारे गुरु, हमारे सेकेंड गार्जियन, हमारे पिता के बाद सेकेंड स्थान वाले हमारे प्रोफेसर अनिल गुप्ता सर हैं। उन उन्हीं के बदौलत आज जहाँ भी हैं हम, बस सिर्फ सिर्फ और सिर्फ उन्हीं की बदौलत है। उनको भी मैं तहे दिल से आपके चैनल के माध्यम से धन्यवाद देना चाहता हूँ। सबसे पहले आ, मैं जब 2007 में अपनी टेंथ की परीक्षा पास किया था तो उस समय मैं कॉमर्स लिया था और उस समय मैं अपनी पढ़ाई के लिए मैं पटना गया था। और पटना जाने के दरमियान में और दो साल पटना रहने के दरमियान में हमने बहुत सी कठिनाइयाँ को सामना करना पड़ा। तो हमें लगा दलसिंहसराय में कॉमर्स की पढ़ाई होनी चाहिए ताकि बच्चों को परेशानी कम हो। और इसी की शुरुआत जब हम टेंथ ट्वेल्थ पास करने के बाद जब हम सीए की पढ़ाई करने के लिए कोलकाता गए तो कोलकाता में हमने सीए की पढ़ाई की, सीए की सीपीटी की कोर्स किया, हमने फिर सीपीटी पास करके आईपीएस का कोर्स किया। लेकिन हमारे मस्तिष्क में एक बात हमेशा खटकते रहता था जो हमें दलसिंहसराय के लिए, अपने समाज के लिए कुछ करना है। हमारे समाज में जो बच्चे हैं जो कॉमर्स पढ़ना चाहते हैं लेकिन चाह के भी अपनी पढ़ाई नहीं कर पाते हैं, वैसे बच्चों के लिए को एक ऐसा प्लेटफॉर्म दें। और उसी के तहत हमने 2012 में <clears throat> 10 जुलाई 2012 को कैरियर वर्ल्ड कॉमर्स क्लास की नींव हमने रखी थी। और मैं बता दूं आपको, जब हमारे क्लास का, जब हमारी कोचिंग का जिन ओपनिंग डेट था तो बहुत सारे लोग, क्योंकि हमारे पिता के पापा के सामाजिक लोग हैं, तो बहुत सारे लोग आए थे। लेकिन हम अगले एक महीने तक 10 अगस्त तक हमने 30 डिफरेंट डिफरेंट बच्चों को पढ़ाया। मतलब एक दिन में एक बच्चे आए, कल होके फिर दूसरे बच्चे आए, फिर उसके नेक्स्ट डे फिर दूसरे बच्चे, ऐसे कर कर के हमने जो है तो बच्चे को पढ़ाया और हमने जो नॉलेज दिया, जिस तरीके से हम लोगों ने चाहा जो दलसिंहसराय में प्लेटफॉर्म लाए और हम लोगों का प्रयास सफल रहा। जो आप देख रहे हैं, जो हमारे यहाँ विगत कई वर्षों से जिला टॉपर हम लोग को देने का काम कर रहे हैं और आगे हम लोग का टारगेट जो है वो बिहार टॉप टेन में भी अपने बच्चों का जगह बनाना रहेगा। और मैं बता दूं, इसकी शुरुआत 2012 में 2012 में सबसे पहले हमारी एक बैच बनी थी बीकॉम पार्ट थर्ड की, इसमें पाँच पाँच बच्ची हैं और तीन बच्चे थे, मतलब अप्रॉक्स एट स्टूडेंट थे हमारे सबसे पहले बैच के, जो उन्होंने 2014 में बीकॉम पार्ट थर्ड का एग्जाम दिया था और अच्छे नंबर से, मतलब पहले साल तहलका मचाते हुए हमने रिजल्ट दिया था। और सारी बच्चियां अभी उसमें से कुछ बच्चे जो है सो जॉब में भी हैं, कुछ बच्चियां आगे की पढ़ाई भी अभी कर रही हैं। उसके बाद फिर धीरे धीरे बैच बनते गया और जो बच्चे चाहते थे जो हम कॉमर्स पढ़ें, कॉमर्स पे इंटरेस्ट था उनका, <clears throat> वैसे सारे बच्चे को हमने एक प्लेटफॉर्म दिया। और आ, मेरा उस समय 2012 में एक स्लोगन आया था, मैं उस शहर में कॉमर्स का दिया जलाने चला हूँ, मैं मस कैरियर वर्ल्ड उस शहर में कॉमर्स का दिया जलाने चला हूँ जहाँ कॉमर्स के प्रति सदियों से अंधेरा है। ये स्लोगन के साथ हमने अपने कारवां को प्रारंभ किया था और आज हमारा कारवां हमारी मेहनत के दम पर, हमारे टीम के मेहनत के दम पर और बच्चों के मेहनत के दम पर आगे बढ़ता चला गया। और सबसे पहले 2015 में मैट्रिक इंटर में वार्षिक परीक्षा में हमारे साक्षी शर्मा, जिन्हें उस समय 375 नंबर लाके उन्होंने अनुमंडल में टॉप किया था। उसके बाद इसी तरह धीरे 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 धीरे, और हमने टारगेट एक बार नहीं सेट किया जो हमको बिहार टॉपर करना है। हमने पहले दलसिंहसराय स्तर पे, प्रखंड स्तर पे, फिर अनुमंडल स्तर पे, फिर जिला पे सोच चला। और विगत तीन चार वर्षों से हम जिला टॉपर पे हैं। जिला टॉप में, जिला में हमारा, हमारे बच्चों का स्थान है। और 2016 में भी जिला टॉप अनुमंडल टॉपर है, 2017 में भी अनुमंडल टॉपर है, 2018 में सेतिका प्रियम जिन्होंने तीन सौ पंचानवे अंक लाके पूरे जिले का नाम, दलसिंहसराय का नाम रोशन किया, वो भी जिला टॉपर बनी थी। उसके बाद फिर 2019 में दो बच्चियां अनामिका शर्मा और नेहा राज ने 428 428 नंबर लाके जिला में सबसे अव्वल स्थान, सबसे ऊंचा स्थान प्राप्त किया था। और उसी कड़ी को आगे बढ़ाते हुए 2020 की वार्षिक परीक्षा में श्रेया सिन्हा ने 448 नंबर लाके जिला में सब डंका बजा दिया, मतलब कॉमर्स का दलसिंह सराय का डंका बजा दिया। और विगत 22 मार्च को जो अभी बिहार दिवस का जो आयोजन हुआ था समस्तीपुर जिले में, तो बिहार सरकार के द्वारा, समस्तीपुर के जिलाधिकारी के द्वारा और भी और भी जनप्रतिनिधियों के द्वारा जो है उनको सम्मान के रूप में एक प्रशस्ति पत्र और एक ट्रॉफी और पाँच हज़ार रुपया का नगद पुरस्कार करके उसको प्रोत्साहित करने का काम किया। और वो पुरस्कार श्रेया को नहीं, वो पुरस्कार हमारी टीम के लिए है। वो पुरस्कार से हम लोग भी प्रोत्साहित हैं ताकि हम लोग का भी नाम बढ़ा और आगे भी उस पुरस्कार से प्रोत्साहित होकर हमने अब अगला स्टेप ठान लिया है, जो हम लोग अब 2022 की जो वार्षिक परीक्षा होगी उसमें हम लोग बिहार टॉप टेन में अपने बच्चा को डालेंगे।
सर, आपको आपने बताया कि काफ़ी टैलेंटेड लोग आपके आप पूरे बिहार में नाम रोशन कर रहे हैं, साथ साथ ज़िले में रोशन कर रहे हैं। आपको लगा था कि कभी मेरा जो ये संस्थान है और ये जो आपकी प्रयास है बच्चों को आगे बढ़ाने, कभी लगा था कि इस मुकाम तक आप पहुंचेंगे?
प्रयास तो करना चाहिए और कहता है असफलता ही सफलता की कुंजी है। तो हम एक असफल व्यक्ति हैं, मतलब हम अपनी खुद की कोचिंग खोल रहे हैं, इसका मतलब असफल है। अभी के दुनिया में सफलता का एग्जाम्पल होता है जो नौकरी, हम नौकरी में नहीं, इसका मतलब असफल हैं। तो एक असफल व्यक्ति ही कहाँ पे हम असफल हुए, इसके राज, इसका राज हमें पता है और हम अपने बच्चे को उसी राज से बचाते हैं जो बाबू इस रास्ते पे चलोगे तो सक्सेस करोगे। और बच्चे हमारे रास्ते पे चलते हैं। <clears throat> बहुत बार तो ऐसा होता है जब बच्चे को डांट देते हैं, बहुत बार ऐसा होता है बच्चे को जलील मतलब क्या नहीं करते, मतलब हम लोग के मैनेजमेंट के लैंग्वेज में देखा जाए तो हम लोग बच्चे को निगेटिव मोटिवेशन दे के भी मोटिवेट करने काम करते हैं ताकि वो आगे बढ़े और आगे बढ़ के और रिजल्ट दे।
शिक्षा के खास एपिसोड में आज हम आए हैं दलसिंह सराय और आज हमारे बीच ऐसे शख्सियत हैं जो कि काफ़ी दस साल से उन्होंने कॉमर्स जगत में दलसिंह सराय के जितने बच्चे हैं तमाम एक से एक प्रतिभा को आगे बढ़ाने की कोशिश की है और पिछले दस साल से कॉमर्स ऐसा सब्जेक्ट होता है जो कि काफ़ी टफ होता है, लेकिन उन्होंने अपने प्रतिभा से, अपने पढ़ाने के तरीके से उन्होंने जो कॉमर्स का सब्जेक्ट था यहाँ के बच्चों को बहुत आसान कर दिया।
और ऐसा होता है, जो बच्चे हमारे बताए हुए रास्ते पे चलते हैं वो सक्सेस ही करते हैं। और हमारे यहाँ बच्चों का रिजल्ट आता नहीं है, रिजल्ट को आना ही पड़ता है, क्योंकि हमारे बच्चे एकदम दृढ़ संकल्पित हैं, एकदम उनका उनके मन में ये है जो हमने पढ़ा है तो रिजल्ट आएगा ही और एग्जाम अच्छा जाएगा, और एग्जाम अच्छा जाता है और बच्चे का रिजल्ट आता है।
तो इसी के साथ मैं कुमार सानू आप सभी का केवी स्टूडियो में स्वागत करता हूँ।
और इसी सिलसिले को हम आगे भी बरकरार रखना चाहते हैं। जब हम टेंथ पास किए थे तो दो सपना था, एक सपने को तो हमने पूरा कर लिया जो हमने दलसिंहसराय में कॉमर्स का प्लेटफॉर्म लगा दिया, लेकिन दूसरा सपना हमारा ये है जो सरस्वती माँ हमें उस लायक बनाए जो हम भी दलसिंहसराय में रह के कॉमर्स के बच्चों के लिए हर साल तीस बच्चों को फ्री में पढ़ाएँ, फ्री में आ, स्कूल के एडमिशन्स, उसके बुक्स, उसके कॉपी और साथ में उसके लॉजिंग और फूडिंग भी हम आनंद सर की तरह, हम आनंद सर से बहुत इंस्पायर हैं, आनंद सर से हम बहुत कुछ सीखे हैं, तो उनकी तरह हम भी दलसिंह सराय में, हम कोई पटना कोई दिल्ली, दलसिंह सराय में रह के ही हम ऐसा प्लेटफॉर्म, मेरा ये सपना है जो हम करें ताकि तीस बच्चों को हम रख के पढ़ा सकें और तीस वैसे मेधावी छात्र को पढ़ा सके, ताकि रिजल्ट में हमारे तीसों बच्चे जो हैं सो बिहार टॉप में दस टॉप टेन में तीस बच्चा हमारा रहे। ये हमारा प्रयास है। देखिए भगवान आप लोग का सपोर्ट रहा, बच्चों का सपोर्ट रहा, तो बहुत जल्द ही बहुत जल्द ही हम इस मुकाम को हासिल कर लेंगे और इस सपना को भी पूरा कर लेंगे, ताकि जो भी निर्धन है, जो भी मेधावी छात्र हैं, जो आ, आ, पैसे के अभाव में पढ़ नहीं पाते हैं, उनको हम पढ़ाएंगे। और दूसरी बात हमारे यहाँ की है, जो हम लोग अभी ही बहुत सारे ऐसे निर्धन छात्र छात्राएं हैं जिनको हम मुफ्त में शिक्षा देते हैं, फ्री एजुकेशन हम भी देते हैं, बुक्स वगैरह भी अपनी ओर से हम लोग को जो जो भी फ्री सैंपल हैं बुक्स वगैरह आते हैं उनको भी हम डोनेट करते हैं, उनको भी हम लोग फ्री में हर क्लास साल आ, दो चार बच्चे हर बैच में होते हैं। हमारे यहाँ ज़्यादा बड़े, हम ज़्यादा बड़े संस्थान के डायरेक्टर नहीं हैं, हमारा संस्थान बहुत छोटा है, मतलब औरों की तुलना में कहें तो हम चीटी के मुताबिक भी नहीं है, लेकिन उसके साथ ही हमारे बच, अगर बैच में बीस बच्चे हैं तो बीस बच्चे में भी हर बैच में एक दो बच्चे तीन बच्चे ऐसे होते हैं जो मुफ्त शिक्षा ग्रहण करते हैं और बच्चों से हमारा एस्पेक्ट रहता है और बच्चे पढ़ते हैं और रिजल्ट भी देते हैं।
सर, आपके संस्था में मतलब किन किन चीज़ों की मतलब पढ़ाई होती है, कौन कौन सब्जेक्ट है कॉमर्स में?
हमारे यहाँ मेनली कॉमर्स और हमारे एक सहपाठी हैं मनीष सर, वो भी साइड से नाइन्थ टेंथ की पढ़ाई कर लेते हैं, उसके बाद फिर साइंस में इलेवन ट्वेल्व वालों को फिजिक्स भी साइड से पढ़ा लेते हैं। और मेनली हमारा कॉमर्स है, तो कॉमर्स में सारे सब्जेक्ट को अभी मैं खुद टेकन कर रहा हूँ, accounts, business studies, economics, entrepreneurship और इंग्लिश के लिए हमारे मनीष सर, हिंदी के लिए हमारे मनीष सर। और सारे सब्जेक्ट मतलब अगर इंटर में पांच सब्जेक्ट है तो पांचों सब्जेक्ट की पढ़ाई हमारे यहाँ होती है और हम हम अपने बच्चे को कहीं और भटकने नहीं देते हैं। मैं बता दूं जो हमारे यहाँ बच्चे लास्ट समय तक हम अपने बच्चे को दस दस घंटा यहाँ रखते हैं, सुबह सात बजे बुला के शाम के पाँच बजे साढ़े पाँच बजे तक यहाँ रखते हैं और वही मेहनत, वही लास्ट का जो दो तीन महीने का हम लोग का जो मेहनत होता है वही सब सफल बनाता है बच्चे को।
सर, वैश्विक महामारी जो देश में चल रही थी उस दौरान आपका संस्था मतलब किस तरह से प्रयास कर रहा था यहाँ के बच्चों को आगे बढ़ने के लिए?
तो उस समय भी हम लोग हम लोगों ने बच्चों को बुलाना, उनके स्वास्थ्य के साथ स्वास्थ्य के साथ खिलवाड़ का बात था, तो हम लोगों ने ऑनलाइन के माध्यम से किया और हम लोगों ने लड़ के लड़ाई लड़ी, कोचिंग खुलवाने के लिए हम लोगों ने लड़ाई लड़ी और हम लोग दलसिंह सराय से लेके पटना तक, दिल्ली तक जाके हम लोगों ने उस बीच में आ, मैं बता दूं, मैं कोचिंग संघ दलसिंह सराय का सचिव भी हूं और सभी कोचिंग संचालकों के तरफ से और मैं अपनी भी तरफ से यहाँ से लेके पटना तक डीएम से, एसडीओ से, शहर के अपने क्षेत्र के सारे विधायक से, फिर से शिक्षा मंत्री से, फिर से विजय बाबू समय स्पीकर हुआ करते थे, तेजस्वी यादव जी से, नीतीश कुमार जी से, बहुत लोगों से हम लोगों ने मिलकर हम लोगों ने अपनी समस्याओं को बताया। जो इस वैश्विक महामारी के कारण हम लोग को जो परेशानी हो रही है, जो हम लोग की संस्थान कंटिन्यू बंद चल रही है, कुछ हम लोग का भी रोजी रोटी का उस समय हम लोग एकदम ऐसी स्थिति में थे जो दो वक्त की रोटी हम लोग को आ, नहीं मिल रही थी। कैसे कैसे करके हम लोग जो है सो दो वक्त की रोटी खा पा रहे थे और हम लोग अपने परिवार का पालन पोषण कर रहे थे। बहुत कठिनाई हुआ करती थी और आ, सारे प्रतिनिधित्व के जो भी जनप्रतिनिधि उनके सहयोग से हम लोगों ने सितंबर में अपना संस्थान चालू किया। तब से फिर मेहनत करके और 2021 में जो हमारे बच्चे टॉप किए हैं, जिला में जो टॉपर हैं, उनको भी एक सितंबर से हमने क्लास स्टार्ट किया और एक सितंबर से फ्रेश स्टार्ट करके और उनको जनवरी में एग्जाम दिला के चार पाँच महीने के कम समय में उन पर मेहनत करके हम लोगों ने उनका रिजल्ट दिया और वो लोग सफल हुए। और उन उन्होंने भी हमारा कम समय में भी पढ़ के उन्होंने इस संस्थान का नाम, अपने पेरेंट्स का नाम, अपने अपना नाम, अपने गांव समाज का नाम रोशन किया।
सर, जो टेंथ के बाद जो स्टूडेंट कॉमर्स की तरफ बढ़ने की जो कोशिश करेंगे, उनसे आप क्या कहना चाहेंगे?
मैं यही कहना चाहता हूँ, जो हमारे यहाँ अपने बिहार में तीन फैकल्टीज हैं, साइंस, आर्ट्स और कॉमर्स। तो तीनों फैकल्टी तीनों एक दूसरे के बिना अधूरे हैं। मैं बता दूं, एक कहानी बता दूं। एक बार <coughs> तीन बच्चे बैठे हुए थे कहीं हॉल में, एक स्टेशन पे तीन बच्चे बैठे थे। एक साइंस के बच्चे थे, एक कॉमर्स के बच्चे थे और एक आर्ट्स के बच्चे थे। और तीनों बच्चों में एक आ, मतलब आ, किसी बात पे बहस चल रही थी। बहस ऐसी चल रही थी, तो साइंस वाला कर रहा था तो sir I am the best, मतलब साइंस बेस्ट है। आर्ट्स वाला कर रहा था I am the best, arts best है, और कॉमर्स वाले कह रहे थे I am the best. तो तीनों के बीच में एकदम बहस छिड़ा हुआ था, भयानक बहस छिड़ा था। साइंस वाला कहता था जो आ, मेरे पास दिमाग है, साइंस वाले सोचते हैं, मतलब किसी भी चीज़ को थिंक करते हैं, तो सोचेंगे नहीं तब तक कुछ बनेगा कैसे। आर्ट्स वाला कहते थे भाई जब तक हम तुम सोचोगे और हम उसको बनाएंगे नहीं तो कैसे बनेगा। तो कॉमर्स वाला सोचा भाई तुम सोच लिया, आप बना लिए, और हम जब तक उसको मार्केट में प्रेजेंट करेंगे नहीं तब तक वो बिकेगा कैसे। तो तीनों में बहस चल रहा था। तो एक बुद्धिजीवी व्यक्ति वहां पे पहुंचे और तीनों की बात सुन के उन्होंने कहा जो तीनों एक दूसरे के बिना अधूरे हैं, साइंस वाले अगर कोई चीज़ सोच लेंगे तो उनको आ, काम में कंप्लीट करेगा आर्ट्स वाला, और आर्ट्स वाला का जब काम खत्म हो जाएगा, सामान जब वस्तु बन जाएगी, तब फिर कॉमर्स वाले उसको मार्केट में बेचेंगे। तो ऐसा है जो एक मनुष्य के पास तीनों फैकल्टीज का समावेश है। आपके पास साइंस भी है, किसी भी चीज़ को आप सोचते हैं तो साइंस है, किसी भी चीज़ को आप करते हैं तो आर्ट्स है, और उस चीज़ को आप मार्केट में प्रेजेंट करते हैं तो आपके पास कॉमर्स भी है। तो कॉमर्स भी एक ऐसा सब्जेक्ट है। और अभी का जो युग है, अभी का जो मार्केट का युग है, अभी देखिएगा चारों तरफ सिर्फ बाजार ही बाजार है।
तो सभी जगह लोग, बाजार के लोग, मतलब जो मार्केट के जानने वाले लोग हैं, उनका वैल्यू अभी है। तो हम सभी छात्र छात्राओं से यही कहेंगे, जो साइंस आर्ट्स तो आप पढ़े ही हैं, आप नई चीज़ आपको टेंथ के बाद एक नई सब्जेक्ट आपको मिलती है कॉमर्स, कॉमर्स भी आप पढ़ के देखिए, कॉमर्स का भी टेस्ट आप लेके देखिए, और मेरा भरोसा है, मेरा विश्वास है कॉमर्स के प्रति, मैं इतना कॉमर्स के प्रति विश्वस्त हूँ जो आपको कॉमर्स का टेस्ट भी अच्छा लगेगा, और टेस्ट जब अच्छा लगेगा तो आपका मार्केट में भी बहुत ही नाम होगा। और आने वाले समय में हर पंचायत में, हर ब्लॉक में एक अकाउंटेंट की आवश्यकता है, और वो अकाउंटेंट सिर्फ कॉमर्स का बच्चा कर सकता है, वो अकाउंटेंट सिर्फ कॉमर्स दे सकता है, दूसरा सब्जेक्ट नहीं दीजिएगा। आप 100 बच्चे टेंथ पास करते हैं, 100 में से 50 साइंस ले लीजिए, 40 बच्चे आर्ट्स ले लीजिए, 10 बच्चे ही कॉमर्स में आइए, 10 बच्चे ही सभी 90 पर भारी हैं। और उसका रिजल्ट देखिएगा आप, इस बार भी 2021 में जो रिजल्ट आया है सेवेंटी सेवेंटी फाइव परसेंट अप्रॉक्स में आर्ट्स का रिजल्ट है, 73% अप्रॉक्स में साइंस का रिजल्ट है, लेकिन कॉमर्स वाले सबको पीछा छोड़ते हुए अप्रॉक्स 91 परसेंट, नाइन्टी वन पॉइंट कुछ परसेंट जो है जो कॉमर्स के रिजल्ट हैं हमारे बिहार में। तो कॉमर्स धीरे धीरे डेवलप कर रहा है और धीरे धीरे आगे बढ़ रहा है। तो मैं आप सभी छात्र छात्राओं से यही मैं कहूँगा, जो आप भी कॉमर्स नया सब्जेक्ट है और पढ़िए, कॉमर्स बहुत आसान है, टफ नहीं है, बहुत आसान सब्जेक्ट है। एक बार इसका टेस्ट लेके देखिए, मेरा भरोसा अच्छा ही लगेगा।
सर, और आखिरी सवाल हम ये जानना चाहेंगे कि कैरियर वर्ल्ड किस तरह से दलसिंह सराय की जो जनता और जो दलसिंह सराय के स्टूडेंट को किस तरह से सहायता देगी अगर वो आपसे जुड़ना चाहेंगे तो?
तो आ, हमारे यहाँ के Dalsinghsarai career world commerce class Kali Sthan स्थित है, आप आके हमसे जुड़ें। आप निर्धन हैं तो मैं सभी निर्धन छात्र छात्राओं जो पैसे के कारण नहीं पढ़ पाते हैं, आप हमारे यहाँ जुड़िए। मैं आपको के बी स्टूडियो के माध्यम से ओपन अनाउंसमेंट करता हूँ, मैं आपकी सारी पढ़ाई फ्री करवाऊंगा। जो हमारे यहाँ की जो जो भी हमसे पॉसिबल हो वो मैं फ्री करवाऊंगा। और हमसे आप फेसबुक के माध्यम से भी, फेसबुक में भी हमारा पेज चलता है कैरियर वर्ल्ड, उससे भी जुड़ सकते हैं। फेसबुक के माध्यम से भी मेरा पर्सनल एक पेज आईडी है उत्सव जायसवाल, उससे भी आप जुड़ के हमसे आप जुड़ के आ, आगे की पढ़ाई आप कर सकते हैं कॉमर्स की दुनिया में।
और आखिरी सवाल सर, हमारे जो डायरेक्टर है डॉक्टर रोशन सर जी, जिनका जो प्रयास है कि आप जैसे छुपे हुए प्रतिभा और छुपे हुए मतलब कहानी को आगे लाने की कोशिश पर करते हैं, इन पर आपका क्या कहना है?
<clears throat> मैं सबसे पहले के वी स्टूडियो के जो डायरेक्टर हैं डॉक्टर रोशन जी, उनको भी धन्यवाद देना चाहता हूं, जो आज उनके माध्यम से ही, अगर वो आज ना होते तो मैं आपके साथ बैठ के इंटरव्यू नहीं दे रहा होता। तो सबसे पहले बहुत बहुत आभारी हूं उनका, मैं बहुत बहुत धन्यवाद रोशन सर को देना चाहता हूं, जो उनके माध्यम से ही जो छुपे लोग हैं, टैलेंट सब में है लेकिन दिखता नहीं है। और अभी का फंडा क्या है, जो दिखता है वही बिकता है, जो दिखेगा वही बिकेगा। तो वो दिखाने का काम हमारे रोशन सर कर रहे हैं, उनको हमारी पूरी टीम की ओर से ढेर सारा आभार, ढेर सारा धन्यवाद। इसी तरह आगे छुपी हुई प्रतिभा को ढूंढते रहिए और आगे बढ़ाते रहिए। यही मैं और के बी स्टूडियो का नाम बहुत ऊंचाई पर जाए, इतनी ऊंचाई पर जाए जो हम लोग को गर्दन उठा के उनकी ऊंचाई को देखना पड़े। मैं यही ईश्वर से कामना करता हूँ जो बहुत ऊंचे तबके पर, बहुत ऊंचे ऊंचाइयों पर जो है रोशन सर और उनकी पूरी टीम जाए।
तो यहाँ जो आप करियर वर्ल्ड में क्या क्या फैसिलिटी देते हैं बच्चों को?
देखिए, तो हमारे यहाँ कोई फैसिलिटी नहीं है। हम सिर्फ दो पंखा लगा के रखे हैं, वही पंखा कभी चलता है कभी नहीं चलता है। और आ, हमारे यहाँ फैसिलिटी, और मेरा मानना है जो फैसिलिटी में पढ़ेंगे वो बच्चे आगे नहीं बढ़ेंगे। मैं दस बच, बीस बच्चे, पच्चीस बच्चे, तीस बच्चे का बैच चलाता हूँ और उसमें दस दस बच्चे को चार सौ प्लस में देता हूँ। और बहुत सारे ऐसे संस्थान हैं जो बहुत फैसिलिटी, बहुत फैसिलिटी है, लेकिन उनके पास five hundred, six hundred approx student है, लेकिन स्टूडेंट टॉप लिस्ट में 400 में, 400 प्लस में 10 बच्चे, 5 बच्चे उनके भी होते हैं। तो मैं जो फैसिलिटी देता हूँ उस फैसिलिटी में बच्चे पढ़ते हैं। और हमारे यहाँ बहुत से ऐसे बहुत अच्छे अच्छे परिवार से बच्चे बच्चियाँ हमारे यहाँ हैं जो हमारे शिक्षा ग्रहण करते हैं और नॉलेज गेन करते हैं और अपनी पढ़ाई को पूरी करते हैं। और इसी फैसिलिटी के साथ हमारे बच्चे कंटिन्यू हमारे साथ जुड़े हुए हैं। और बच्चे को भी ये डिमांड है, सर हम इसी लगाइए, सर वो लगाइए, <coughs> कोई भी आडंबर वाली बात नहीं, एकदम जो है सिंपल है, जैसे हैं वैसे दिखते हैं वैसे हैं।
और कहाँ कहाँ के बच्चे आते हैं आपके पास?
हमारे यहाँ अप टू इधर मोहद्दीनगर, मदूदाबाद, उजियारपुर, <coughs> बेलामेघ, इधर से आपका चंदौली वगैरह हो गया, मैसारी है, चक हबीब है, कल्याणपुर है, मंसूर चक है, समसा है, इधर बछवाड़ा तक के बच्चे हमारे यहाँ आते हैं। मतलब अप्रॉक्स 10-15 किलोमीटर के रेडियस के सारे बच्चे हमारे यहाँ आते हैं। और दूर दूर से बच्चे मेहनत करके, कोई साइकिल से, कोई ट्रेन से, कोई बस से, बच्चे को जितने बजे बुलाएं उतने बजे बच्चे आते हैं और क्लास बैठते हैं। मैं बता दूं, हमारे यहाँ क्लास पर टाइम ज़्यादा फोकस है। हमारे यहाँ अभी ट्वेल्थ के जो बैच चलते हैं उसमें दो टाइम है, एक टाइम सुबह साढ़े सात से ग्यारह बजे तक, और वही बच्चे फिर तीन से पाँच तक रहते हैं। तो उसमें बहुत सारे ऐसे बच्चियां लोग हैं जो पूरा पूरा दिन यहीं पे लंच ला के बैठती है, मतलब अपनी पढ़ाई को अच्छे करने के लिए लंच ला के यहीं लंच करती है और यहीं बैठती है, और बैठ के फिर तीन से पाँच का क्लास करके फिर घर जाती है, फिर घर पे सेल्फ स्टडी करके अपना काम करती है और फिर अपनी पढ़ाई को आगे बढ़ाती है। और एक ही मात्र उद्देश्य है, और पेरेंट्स भी इसको सपोर्ट करते हैं, जो बच्चे डेवलप करें, बच्चे पढ़ें, बच्चे को फ्री कर दिया, आप पढ़िए, और बच्चे रिजल्ट भी देते हैं। तो पेरेंट्स को ये एहसास नहीं होता जो हमने बच्चे को फ्री किया तो हमने हमको नुकसान है, उनको फ़ायदा होता है। और तब बच्चे और पेरेंट्स भी हमारे पर भरोसा करते हैं। और बहुत से पेरेंट्स को तो तक को ये भी नहीं पता है उनके बच्चे और बच्चियाँ का एडमिशन कहाँ है। मैं दलसिंहसराय में कॉमर्स की पढ़ाई है नहीं, दलसिंहसराय में किसी भी कॉलेज में, किसी भी स्कूल में, किसी भी हाई स्कूल में कॉमर्स की पढ़ाई नहीं है। इसके कारण परेशानियाँ तो होती है। तो बहुत से पेरेंट्स को ये तक नहीं पता है जो हमारे बच्ची कहाँ से पास की है, क्योंकि सारी जवाबदेही मैं अपने ऊपर ले लेता हूँ और पेरेंट्स आंख बंद करके भरोसा करके हम पे छोड़ देते हैं, सर आप कैसे पास कराइए आप समझिए। और हम सारे बच्चे को, बच्चियों को अलग अलग समस्तीपुर, उजियारपुर, <clears throat> चंदौली, सारंजन वगैरह में एडमिशन करा के हम उसकी पढ़ाई कंप्लीट कराते हैं। और मैं आपके माध्यम से, केबी स्टूडियो के माध्यम से हम अपने शिक्षा मंत्री हमारे हमारे जो दलसिंहसराय केवटा निवासी विजय कुमार चौधरी जी हैं, उनसे भी मैं रिक्वेस्ट करूंगा, उनसे मैं निवेदन करूंगा। साथ ही साथ हमारे मुख्यमंत्री श्री नीतीश कुमार जी से भी मैं निवेदन करूंगा जो दलसिंहसराय में कॉमर्स की पढ़ाई को स्टार्ट करें, ताकि दलसिंहसराय के जो भी बच्चे हैं उनको पढ़ाई करने में डिस्टर्ब ना हो, भी पढ़ाई अपनी कंटिन्यू आगे रखे और इससे दलसिंहसराय में कॉमर्स का और विकास होगा। जो जब पढ़ाई होगी तो बच्चे आएंगे, बच्चे आएंगे दलसिंहसराय में कॉमर्स का विकास होगा। तो मैं अपनी आपके माध्यम से मैं उनको आ, ये निवेदन करना चाहता हूँ, <clears throat> मैं उनसे निहोरा करना चाहता हूँ जो प्लीज़ और प्लीज़ आप हमारी बात को सुने और दलसिंहसराय के सारे बच्चों की बात को सुने, दलसिंहसराय में कॉमर्स की पढ़ाई दें। सारे बच्चे आपका आ, हमेशा धन्यवाद कहेंगे और हमेशा नित्य आपका आभारी रहेंगे। दलसिंहसराय कॉमर्स के बच्चे दलसिंहसराय में कॉमर्स की पढ़ाई शुरू हो जाए तो।
चलिए बीच में। तो सर का जो प्रयास है, तुम लोगों को जो कॉमर्स टफ होता है, इस पर आपका क्या कहना है? सर का जो प्रयास है, जो पढ़ा रहे हैं सर आपको इतना अच्छा।
सर बहुत अच्छा पढ़ा रहे हैं। यहाँ आके हम लोग को लग रहा है जो हाँ हम अच्छे जगह पे आए हैं और कुछ आगे हम कर सकते हैं अच्छा इस।
हाँ बहुत अच्छा पढ़ाई होता है यहाँ पे सब सर अच्छे से कोऑपरेट करते हैं सबको।
सर और इंस्पायर भी हम लोग को करते हैं अच्छा आगे करने के लिए, ये कर सकती हो तुम सब कुछ के लिए।
हम यहाँ career world commerce classes Dalsingh Sarai में पढ़ाई अपना ट्वेल्थ का किए हैं, जिसके इस बार ही ट्वेल्थ पास किए चार सौ ग्यारह मार्क्स आया है, जिनको मैं अपना शेयर अपने राहुल सर और मनीष सर को देना चाहूँगा और अपने फैमिली को देना चाहूँगा, जो जिन्होंने मेरा फुली सपोर्ट किया है। और इस कोचिंग में ऐसा मुझे लगा कि मैं अपना गोल जो है अचीव कर सकता हूँ और आगे अपना बढ़ सकता हूँ, अपना पूरी फैमिली, पूरे समाज का नाम रोशन कर सकता हूँ।
मैं रोहित कुमार हूँ। मैं यहाँ कॉमर्स लेके यहाँ पढ़ने के लिए आया था। यहाँ आके हमको बहुत अच्छा लगा जिस तरीके से राहुल सर डील करते हैं, मनीष सर डील करते हैं, वो बहुत कुछ सीखने को और समझने को मिला।
रोल की एक छात्रा हूँ नेहा भारती, जो इस बार ट्वेल्थ पास की हूँ, जिसमें मेरा 410 नंबर आया है। मैं राहुल सर और मनीष सर को thank you बोलना चाहूँगी, जो हमें इतना अच्छे से पढ़ाएँ और आगे बढ़ने के लिए।
मेरा नाम ऋतिक कुमार है और मैं इसी वर्ष तीन सौ उनहत्तर नंबर से मैं इंटर का एग्ज़ाम उत्तीर्ण किया हूँ और मैं कैरियर वर्ल्ड कोचिंग से मैं पढ़ाई अपना किया हूँ और मुझे इस कोचिंग से पूरा सपोर्ट मिला है। और एक पेरेंट्स के तरह हमारे सर राहुल सर हैं, जो हम हम लोग को पढ़ा पढ़ा, पढ़ाए हैं और मैं उन्हें thank you बोलूँगा और धन्यवाद।
मेरा नाम सुमन कुमार है, मैं करियर वर्ल्ड में पढ़ता हूँ और मैं यहाँ से इसी साल फ़र्स्ट किया हूँ और अच्छा रिजल्ट से तीन सौ बासठ नंबर है। और यहाँ पे मतलब सर पढ़ाते हैं, बहुत अच्छे तरीक़ा से पढ़ाते हैं और मोटिवेट भी करते हैं और नेगेटिव मोटिवेट भी करते हैं। और एक बात बताना चाहता हूँ कि यहाँ पे मतलब क्या बच्चों को अपने कॉपरेट जो होता है, एक फैमिली, एक फ्रेंड, एक भाई की तरह मतलब समझ कर उसको समझा कर फिर अपना पढ़ाते हैं बच्चे। जिस तरह मतलब जिस तरह स्टूडेंट अपना समझ सके उस टाइप को बन के मतलब उस टाइप से अपना समझाते हैं हर चीज़। तो ये बताना चाहूँगा कि यहाँ बहुत अच्छी पढ़ाई होती है।
ये थे उत्सव जायसवाल जी, जो उर्फ राहुल सर जी, जो कि कैरियर वर्ल्ड चलाते हैं और यहाँ से जो कॉमर्स का जो वर्ल्ड है, जो कॉमर्स का जो टफ सब्जेक्ट है, उसको आसान करने की कोशिश करते हैं और तर, दलसिंह सराय के तमाम वो स्टूडेंट को एक अलग मुकाम पहुँचाने की प्रयास करते हैं, क्योंकि इन्होंने जो प्रयत्न किया है, जो 10 साल से ये कोचिंग चला रहे हैं और तमाम जो ज़िले से, इनके ज़िले से और दूर दूर से बच्चे पढ़ने आते हैं, तो उनकी जो पढ़ाई की जो क्षमता है उसको बढ़ाने की योगदान करते हो और काफ़ी टॉपर्स यहाँ से आगे गए हैं इन क्षेत्र में। समस्तीपुर डिवीज़न में टॉप वन जो 2020 में देखने को मिला और इस साल 2021 में भी टॉप फोर्थ रैंक इनके कोचिंग संस्थान से जाने को मिला। तो इसी के साथ आप इस इस संस्था से जुड़ने के लिए आप कैरियर वर्ल्ड आ सकते हैं और अपनी पढ़ाई को साथ साथ अपनी पढ़ाई को एक और कॉमर्स का जो टफ सब्जेक्ट होता है उसको आसान कर सकते हैं। तो इसी के साथ मैं कुमार सानू आपसे लेता हूँ अलविदा, मिलूंगा अगले एपिसोड में जिसका नाम है सात सौ बेगूसराय। तो आप हमारे चैनल से जुड़े रहिए जिसका नाम है केवी स्टूडियो, और साथ ही हमारे पेजेस को फॉलो करना ना भूलें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो इसी के साथ मैं कुमार सानू देता हूँ आपसे अलविदा और मिलूंगा अगले एपिसोड में और मैं होगी अगली कहानी की शुरुआत। तो इसी के साथ आप जुड़े रहे हमारे चैनल से। नमस्कार।